राहुल गांधी के इस्तीफे के बाद से कॉंग्रेस अध्यक्ष पद फिलाल खाली है और कॉंग्रेस इस पद के लिए किसी उपयोक्त उम्मीद्वार को ही चुनना चाहती है। कॉंग्रेस नेता शशी धरूर ने कॉंग्रेस अध्यक्ष पद के लिए प्रियंका गांधी वाटरा के नाम की पैरवी की थी। वहीं धरूर की हां में हां मिलाते हुए पंजाब के मुख्यमंत्री अमरिंदर सिंग ने भी कहा कि प्रियंका गांधी इस पद के लिए बिलकु उपयुक्त होंगी साथ ही पार्टी महासचीव पर पूरा भरोसा जताते हुए उन्होंने कहा कि अगर वह कॉंग्रेस अध्यक्ष चुनी जाती हैं तो हर तरफ उन्हें समर्थन मिलेगा और पार्टी की बागडोर अपने हाथों में लेने के लिए प्रियंका बिल्कुल सही पसंद होंगी लेकिन यह पूरी तरह से कॉंग्रेस कारे समीती पर निर्भर करता है वहीं राहुल गांधी पार्टी के इस फैसले से नाराज हैं क्योंकि राहुल गांधी ने पहले ही कह दिया था कि पार्टी का अध्यक्ष गांधी परिवार से नहीं होगा फिलहाल प्रि अगर आप हमारी ये वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो हमारे फेस्बुक पेज पंजाबकेसरी.com को लाइक करें और अगर आप हमारी ये वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारी यूट्यूब चैनल पंजाबकेसरी.com को सब्सक्राइब करना ना भूले ताकि देश और विदेश से जुड़ी पलपल की खबरों के अपडेट्स आपको मिलते रहें अभिशेक माथुर पंजाब केसरी दिल्ली प्ति क्तार मिलते ओडेशातों हो एता नहीं पंजाब के विजए गायो